मैनटॉक्स टेस्ट के बारे में बात करेंगे। ये टेस्ट कब करते हैं? हमारी बॉडी के अंदर जब टीबी हो जाती है, जिसे हम ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं, इसकी जांच करने के लिए हम मैनटॉक्स टेस्ट करते हैं। अब हमारी बॉडी के अंदर टीबी कैसे होती है? हमारी बॉडी के अंदर एक बैक्टीरिया पाया जाता है, उस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। जब हमारी बॉडी के अंदर प्रतिरक्षा तंत्र कमज़ोर होता है तो ये बैक्टीरिया एक्टिव हो जाता है और एक्टिव होने के बाद हमारी बॉडी के अंदर टीबी हो जाती है। टीबी हमारे लंग्स में भी हो सकती है, हमारी बोन में भी हो सकती है, हमारी छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट में भी हो सकती है, स्किन में भी हो सकती है और आँखों के अंदर भी हो सकती है। बॉडी में टीबी कहाँ भी हो सकती है। और ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर हर जगह पाया जाता है। जब हमारी बॉडी के अंदर प्रतिरक्षा तंत्र कमज़ोर होता है तो ये बैक्टीरिया एक्टिव हो जाता है और हमें टीबी हो जाती है। जब हम कमज़ोर होते हैं, समझ लो नॉर्मल भाषा में समझ लो, जब हम कमज़ोर होते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर ये बैक्टीरिया एक्टिव हो जाता है और हमें टीबी हो जाती है। इस प्रकार से मैनटॉक्स टेस्ट करते हैं। मैं आ, आपको आगे बताऊंगा ये टेस्ट कैसे करते हैं। इस टेस्ट को करने के लिए आपके पास दो प्रकार के इंजेक्शन होने चाहिए। एक होना चाहिए फाइव टी यू इस प्रकार का, और एक होता है टेन टी यू। जो फाइव टी यू है ये बारह साल के कम बच्चे से यूज करते हैं, जैसे एक साल से बारह साल तक, और टेन टी यू ये बारह साल के बाद यूज करते हैं। और हमें मैनटॉक्स टेस्ट करने के लिए इंट्राडर्मल इंजेक्शन लगाना है। अब ये कैसे करते हैं, इस प्रकार की सिरिंज लेनी है आपको mantoux test करने के लिए, और ये हमें इंट्राडर्मल लगानी है। आप कैसे करते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे। जब भी आपको मैनटॉक्स टेस्ट करना है तो आपको जो हाथ अपना एल्बो, उससे नीचे आपको इंजेक्शन लगाना है इंट्राडर्मल। जैसे आपने ये इंजेक्शन लगाया यहाँ पर, यहाँ पर इंजेक्शन लगाया। इंजेक्शन लगाने के बाद आपको एक पेन से इसके चारों ओर एक गोला बनाना है छोटा सा, और आपको कुछ देर तक वेट करना है, दस या पंद्रह मिनट। उसके बाद आपको स्केल लेना है और स्केल से आपको क्या देखना है कि यहाँ सेंटर में रख के यहाँ से और यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक आप कैसे भी नाप सकते हो। इधर से भी नाप सकते हो आप, इधर से भी नाप सकते हो। टेन मिलीमीटर, एक सेंटीमीटर से भी कम आपको देखना है। यदि टेन मिलीमीटर से ज़्यादा स्केल में ये बब्बल आपको दिखाई देते हैं, फुंसी दिखाई देते हैं, तो आपका जो टीबी का टेस्ट है ये पॉजिटिव है। यदि टेन मिलीमीटर से कम होता है तो ये नेगेटिव है। इंजेक्शन लगाने के बाद आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। आपने यहाँ पर इंजेक्शन लगाया यहाँ पर, और कुछ देर तक वेट करना है और एक गोला खींच देना है इसके चारों ओर ऐसे। अब देखना है कि जो स्किन के ऊपर रेड कलर कहाँ तक है, वहाँ तक आपको एक गोला और खींचना है। एक गोला खींचने के बाद आपको स्केल की सहायता से इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक इसकी लंबाई लेनी है। यदि लंबाई में टेन मिलीमीटर से ज़्यादा होता है तो टीबी का टेस्ट पॉजिटिव है और टेन मिलीमीटर से कम है तो ये टेस्ट नेगेटिव है। इस प्रकार हम मैनटॉक्स टेस्ट करते हैं और टीबी की जांच करते हैं। टीबी की जांच करने के लिए एक्सरे भी होता है, नाट टेस्ट भी होता है, एक स्पुटम टेस्ट भी होता है, अनेक प्रकार के टेस्ट होते हैं। सबसे बेस्ट टेस्ट ये भी होता है, ये शुरुआती फर्स्ट स्टेज में आप ये टेस्ट कर सकते हो। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.